हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अजब गजब ग्यान चैनल में दोस्तो कितना अच्छा होता ना अगर हम बाइक को मुबाइल की तो चार्ज कर पाते जब हमें जरूरत होती तो चार्ज कर लेते और निकल जाते से परपे दोस्तो आज तक यह पॉसिबल नहीं था लेकिन अब है यहाँ दोस्तो दोस्तो बैंगलोरू की एक स्टार्ट अप कंपनी 2018 के आटो एक्स्पो में इंडिया की पहली इलेक्ट्रिक सूपर बाइक लॉंज करने वाली है जिस बाइक का नाम है एमफलेक्स मॉडल वन दोस्तो यहाँ पाइक इंडिया की पहली इलेक्ट्रिकल सूपर बाइक होगी जैसे कि यहाँ सूपर बाइक के रैंज में आ रही है तो इसका जो कंपैटिंग इंजन होगा वो आपका 600 से 650 कीची की सेगमेंट में होगी और इसमें टॉप स्पेट की बात की जाए वो आपकी 200 किलमेटर पर आवर की होगी दोस्तो और बाइकों की तो यह सिर्फ 3 सेकेंड में ही 0 से 100 किलमेटर पर आवर की स्पीड आराम से कवर कर लेगी जैसे कि यह इलक्रिकल बाइक है तो इस बाइक में जो बैट्टी यूज़ की गई है वो की गई है सैंसंग डिराइवड लिथीमियोन 9.7 किलोड आउर की बैट्टी यूज़ की गई है यह बैट्टी फास्ट चार्ज है सिर्फ आदे घंटे में 80% चार्ज हो जाएगी और दोस्तो इक बहुत ही चौकाने वाली बात है अगर आप दोस्तो इस बाइक को फुली चार्ज कर लेते हैं तो आप 200 किलोमेटर की राइट बहुत ही आराम से कर सकते हो अब दोस्तो बात की जाए इस बाइक की पावर की दोस्तो जाशा की यह सूपर बाइक की रेंग में आती है तो इसका जो पावर का ओटपूट होगा वह लगद मिंजग 650 और ट्रून टैगर के आउटपूट के बरावर होगा दोस्तों इस बाइक का भी प्राइस का कोई ओफिशली नोटिफिकेशन नहीं आया है लेकिन जो एक्सप्रक्ट प्राइस है वो लगबाई इसका 5-6 लाग के बीत में होगा और दोस्तों कमकरी सुरूम में सिर्फ 119 यूनिट ही इसकी सेल करेगी तो दोस्तों इस इलेक्ट्रिक सुपर बाइक की लांचिंग का सभी को बेसबरी से इंतिजार है और यह भी देखने वाली बात होगी कि क्या यह लोगों की उम्मीदों पे घरी उतर पाती है या नहीं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद देतो इस वीडियो को लाइक करें और मेक्शूर क्लिक सुब्सक्राइब बटन पर मोर वीडियो थैंक यू फ्रेंड्स